सबसे पहले तो good afternoon class, welcome to Azilite online classes. और आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा चैप्टर रहेगा, that is the last topic रहेगा हमारा आज का एशियन हिस्ट्री का, ठीक है। तो एशियन हिस्ट्री के अंदर अब हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने हर्षवर्धन ईरा किया था कल, उसके बाद साउथ की जो डायनेस्टी चालुक्य और पल्लवास के ऊपर बात की थी। इसके बाद हर्षवर्धन और चालुक्य के बाद की जो डायनेस्टीज हैं वो उसके ऊपर आज हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। तो मैंने क्या बात, बात की थी कल की, जो इंडिया था, अगर मैं इंडिया की बात करूं, ठीक है, तो इंडिया के अंदर जो ये वाला हिस्सा था, ठीक है, वो कहाँ पे था, हर्षवर्धन के पास था। और ठीक है, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा यहाँ पे चालुक्य थे, यहाँ पे आपके पल्लव थे, ठीक है। बेसिकली ये छोटा सा था पल्लव का, ऐसे था ये, ठीक है। तो यहाँ पे पल्लव थे, यहाँ पर आपका हर्षवर्धन था, ठीक है, हर्षवर्धन था, क्योंकि हर्षवर्धन के आगे कोई था नहीं, ठीक है। तो क्या हुआ, यहाँ पे हर्षवर्धन की कैपिटल क्या थी, कन्नौज। हर्षवर्धन की कैपिटल क्या थी, कन्नौज। तो ये खाली ये कन्नौज, इनका नाम था आ, प्रति गुज्जर, गुज्जर या प्रति गुज्जर प्रतिहार भी कहा जाता था। कहां पे, इस वाले एरिया पे ऊपर, राजस्थान वाले एरिया के ऊपर कौन से, राजस्थान और गुज्जर वाला, पाकिस्तान वाला थोड़ा सा एरिया था, यहाँ पे कौन से आपके गुज्जर प्रतिहार हुआ करते थे। यहाँ मुंदेर या मंदाकिनी के पास, बिहार के पास पालाज हुआ करते थे, पाला थे, ये भी ड्यूटी हुआ करते थे। और साउथ के अंदर, साउथ के अंदर इन चालुक्यों को खत्म करके, इन चालुक्यों को खत्म करके, इन चालुक्यों को हरा के एक नई डायनेस्टी का शुरुआत होता है इसी एरिया के ऊपर, जिसका नाम था राष्ट्रकूट्स। rashterkut या राष्ट्रकूटा जो थे वो किस एरिया पे, चालुक्य वाले एरिया पे, चालुक्य एरिया खत्म हो जाता है यहाँ पे, चालुक्य को खत्म करके कौन सा एरिया आ जाता है यहाँ पे, राष्ट्रकूट्स आ जाते हैं। और इन राष्ट्रकूट्स के बाद यहाँ पे जो पल्लव थे, इन पल्लव को खत्म करके इनके फ्यूडरी हुआ करते थे, जिनका नाम था चोला। इनका फेवरेट कौन सा था, इनका जो मेन डायनेस्टी कौन सी थी, cholas थी। ये अप्रोक्सीमेटली एट टू इलेवन सेंचुरी के बीच की सारी हम बात कर रहे हैं, आठ से इलेवन, सात सौ से लेकर हम बात करेंगे ग्यारह सौ, मतलब एक हज़ार तक की बात कर रहे हैं अभी। सिंपल, सिंपल सी बात है, सात सौ एडी से लेकर एक हज़ार एडी तक की बात कर रहे हैं, मतलब सात से लेकर आठ से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी तक की हम लोग बात कर रहे हैं। तो इंडिया का नक्शा कुछ इस तरीके से था उस टाइम, कब से लेकर एट्थ सेंचुरी से लेकर टू इलेवेंथ सेंचुरी तक। आठवीं सेंचुरी से लेकर इलेवेंथ सेंचुरी तक जो था, वो कुछ इस तरीके का नक्शा था इंडिया का। ठीक है, इसमें और भी जो थे, वो राजपूत किंग आते हैं, जैसे चौहान, परमार, ठीक है, चंदेल्स, ठीक है, ऐसे बहुत सारे क्या आते हैं, राजा आते हैं इस एरिया के अंदर। तो बेसिकली ये कुछ ढांचा था उस टाइम जब बात कर रहे हैं। तो अब क्या था, अब यहाँ पे कौन से थे? यहाँ पे rashterkut थे, यहाँ पे आपके प्रतिहार थे और यहाँ पे कन्नौज थे। ठीक है, अब क्योंकि कन्नौज खाली हो गया था और कन्नौज जो थी वो एक बहुत इंपॉर्टेंट साइट बन चुकी थी। किस वजह से? क्योंकि गंगेस्टिक वैली होने की वजह से एक रिच स्टेट थी ये। गंगेस्टिक वैली मतलब जहाँ पे गंगा और यमुना जो थी वो बहती हैं। अगर जो आप लोगों ने ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो आपको पता होगा कि जो गंगा और यमुना जो है इस एरिया से बहती है, वो उपजाऊ भी थी और ऊपर से ज़्यादा रिच भी थी। ऊपर से एक डायनेस्टी, हर्षवर्धन डायनेस्टी जो थी वो सबसे पावरफुल डायनेस्टी यहाँ से उभर के आई थी। इस वजह से जो था ये वाला कन्नौज वाला एरिया था वो इंपॉर्टेंट हो गया और इनकी भी नज़र यहाँ पे थी, इनकी भी नज़र यहाँ पे थी और तीसरी पार्टी जो साउथ से सातवाहन थे वो भी यहाँ तक पहुंचना चाहते थे, इसको अचीव करना चाहते थे। ठीक है, तो क्या एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी थी कि ये तीनों लोग कौन कौन से, गुज्जर प्रतिहार, दूसरे पालास, ठीक है, तीसरे जो आपके rashterkut थे, ये तीनों क्या करना चाहते थे, कन्नौज को अचीव करना चाहते थे, कन्नौज को जीतना चाहते थे। ठीक है, तो जब ये लोग कन्नौज को जीतना चाहते थे तो इनके बीच में लड़ाइयाँ होती हैं, बहुत सारी बैटल्स होती हैं और इन बैटल के बीच में जो लास्ट के जो मेन ताकत उभर के आती है वो आती है आपकी rashterkut. ठीक है, rashterkut क्या होते हैं, पलवास को भी हराते हैं, पलवा पहले इसको हराते हैं, प्रतिहार्स को हराते हैं, पहले पालास हराते हैं प्रतिहार्स को, बाद में फिर यही राष्ट्रकूट पालास को हरा देते हैं। उसके बाद जो कन्नौज तक क्या रहे, इन्होंने कन्नौज तक रूल किया, किन्होंने, rashterkut ने। तो इन तीनों के बीच की जो स्ट्रगल थी, किस किस के बीच में, गुज्जर, rashterkut और पालास, इन तीनों के बीच की जो स्ट्रगल थी उसे कहा जाता है tri party struggle. Tri party, ठीक है, स्ट्रगल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो ट्राई पार्टी स्ट्रगल थी उसमें कौन-कौन पार्टी थी, कौन-कौन से राजा थे जो आपस में लड़े थे, और वो थे आपके गुज्जर प्रतिहार्स, दूसरे rashterkut, तीसरे पाल। ठीक है, तो ये तीन लोग आपस में लड़े थे, किसको अचीव, किसको पाने के लिए, इस कन्नौज को अचीव करने के लिए, कन्नौज को डालने के लिए। ठीक है, तो ये हमला करते हैं एक दूसरे के ऊपर, और जब हमले में क्या बात क्या होता है कि ये क्या होता है, ये पहले पाल प्रतिहार्स को हरा देते हैं, ठीक है, उसके बाद फिर ये जो आ, अपना rashterkut थे ये पालास को हरा देते हैं। इस तरीके से इनकी बैटल चलती है थोड़ी दिनों के लिए, कभी ये थोड़े दिनों के लिए ये राज करते हैं, उसके बाद जो मेन था वो rashterkut जो है यहाँ पे अचीव कर लेते हैं, पहुंच जाते हैं। तो इस तरीके से ट्री पार्टी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्राई पार्टी स्ट्रगल होती है। ट्राई पार्टी स्ट्रगल किसके बाद होती है, आफ्टर हर्षवर्धन पीरियड। हर्षवर्धन की डेथ के बाद, हर्षवर्धन की डेथ के बाद क्या होती है, जो उसके फिडियोटरीज थे, जो उनके एक इंडिपेंडेंट स्टेट हुआ करती थी उस टाइम, जैसे प्रतिहार, पाला, जो राष्ट्रकूट्स, ठीक है, राष्ट्रकूट तो बाद में बनती है। तो ये क्या करते हैं फिर आपस में बैटल करते हैं किसको अचीव करने के लिए, इस कन्नौज को अचीव करने के लिए, कन्नौज को प्राप्त करने के लिए। और उन तीनों की जो लड़ाइयाँ होती हैं उसे क्या कहा जाता है, that is known as the tri party struggle, that is known as the tri party struggle या ठीक है। तो यही सारी की सारी स्टोरी है इनके ऊपर। तो मेन मकसद क्या था, कन्नौज को अचीव करना था और उसके लिए ये बात करते हैं, ठीक है। तो अब थोड़ा सा इनके ऊपर बात कर लेते हैं ट्राई पार्टी स्ट्रगल के अंदर। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा इन सभी के बारे में पढ़ेंगे क्योंकि ज्यादा पढ़ने वाली जरूरत है नहीं है। जो मेन में जहां से क्वेश्चन पुट होगा हम वो यहाँ पे इन तीनों में से जो ज्यादा इंपॉर्टेंट पढ़ने वाला वो ये है, कौन सा, राष्ट्रकूट्स को पढ़ना बड़ा जरूरी है क्योंकि राष्ट्रकूट्स के ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। मैक्सिमम क्वेश्चन कहाँ से पुट होते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन जो है राष्ट्रकूट से पुट होते हैं क्योंकि राष्ट्रकूट ज्यादा ताकतवर निकली थी इन दोनों से, इन्होंने यहाँ पे रूल भी किया था। गुज्जर प्रतिहार के बारे में ज्यादा हमें पढ़ने की और पालास के बारे में ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे सिर्फ जो जनरल क्वेश्चन आते हैं आपके, किसने स्टैब्लिश किया था या कैपिटल क्या थी, तो उसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन आते नहीं है, ठीक है। लेकिन जो मेन पढ़ने वाला वो आपके कौन से हैं, राष्ट्रकूट्स या राष्ट्रकूटास, ठीक है। तो इसके ऊपर हम पढ़ेंगे, उसके बाद आपकी ये हर्षवर्धन जो था वो कार्य काम जो था वो शुरू होता है। तो सबसे पहले बारह बार स्टडी करते हैं सभी को, है ना। गुज्जर को स्टडी करते हैं, राष्ट्रकूट्स को स्टडी करते हैं, उसके बाद फिर पालास को स्टडी करते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चोला, ये Chola is the most important empire था साउथ के अंदर। इसके बारे में पढ़ना बड़ा जरूरी है क्योंकि इसने भी एक आर्किटेक्चर के लिए, दूसरा ये इसने बहुत जो आपकी नेवी के लिए जाना जाता है, और एक पहला राजशाही थी, पहली साउथर्न डायनेस्टी थी जिसने नॉर्थ की तरफ एक्सपीडिशन किया था, मतलब नॉर्थ की तरफ उसने स्ट्रगल करना शुरू किया था, नॉर्थ की तरफ लड़ाइयाँ करना शुरू की थी और उसने गंगा तक का जो एरिया था वो अचीव कर लिया था। किन्होंने, cholas ने। तो cholas ने गंगा तक का एरिया कवर कर लिया था, इसलिए इनको गंगाई कोंडा भी कहा जाता है, ठीक है। हम बात करेंगे किसको कहा जाता है तो, लेकिन अभी याद रखना कि गंगाई कोंडा के नाम से भी cholas के अंदर जाना जाता है, मतलब गंगा को जीतने वाले, गंगा तक के एरिया के। इसके बाद इनका ट्रेड जो था वो सेंटर एशिया तक, सॉरी ईस्ट एशिया तक फैला हुआ था, तो बहुत सारे इंपैक्ट था इनका इसके ऊपर, ठीक है। तो इनके बारे में पढ़ते हैं। तो I hope कि आपको पता लग गया होगा कि कौन कौन से जो इंपॉर्टेंट राजा जिसके बारे में क्वेश्चंस राइज होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो डायनेस्टी की। सबसे पहले हम बात करते हैं गुज्जर प्रतिहार, गुज्जर गुज्जर प्रतिहार, गुज्जर और प्रतिहार जो थे, ये बेसिकली राजस्थान वाले एरिया में कवर कर रहे थे। कहाँ पे थे ये? राजस्थान वाले एरिया में कवर कर रहे थे प्रतिहार, ठीक है, राजस्थान और राजस्थान और गुजरात, सौराष्ट्र वाला जो एरिया था वहां पे ना रूल किया था, ठीक है। और इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट राजा था जिसका नाम था मिहिर भोज, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट राजा कौन था? मिहिर भोज। यही याद रखना है इसके गज्जर जो गुज्जर प्रतिहार से वो कहाँ पे रूल कर रहे थे, ठीक है। तो गुज्जर प्रतिहार जो थे आपके राजस्थान और गुजरात वाले एरिया में कवर कर रहे थे, और इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट राजा था वो था आपका प्रतिहार, ठीक है। और इसकी जो स्थापना की थी, गुज्जर प्रतिहार डायनेस्टी की जो स्थापना की थी, उसका नाम था नागाभट्टा, ठीक है। क्या नाम था इसका? उसका नाम था नागाभट्ट या नागाभट्टा। तो नागाभट्ट ने स्थापना की थी गुज्जर या प्रतिहार डायनेस्टी की। और इसी गुज्जर प्रतिहार डायनेस्टी के जो सबसे इंपॉर्टेंट राजा हुए हैं मिहिर भोज, जिसने बेसिकली पालास को भी हराया था वहां पे, तो इसलिए फेमस आता है इसका। तो मिहिर भोज जो था वो सबसे ग्रेटेस्ट रूलर था किसका? प्रतिहार्स का, ठीक है। तो इतना इसके लिए जो है वो इंपॉर्टेंट है आपका। उसके बाद सेकंड जो था, जो सेकंड डायनेस्टी है जिसके बारे में मैंने बताया, जो पढ़ने वाली है, जिसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, that is पाल। पाल, ठीक है। जो पाल थे ये बेसिकली बिहार वाले एरिया पे रूल कर रहे थे। कहाँ पे रूल कर रहे थे? बिहार वाले एरिया पे रूल कर रहे थे पाल। और इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है, इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है, वो थी आपकी मुंगेर, ठीक है, मुंगेर या मंदाकिनी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, या मुंदागरी, ठीक है, मुंगेर या मुंदागरी हुआ कैपिटल थी इनकी, ठीक है। और इनका जो स्टैब्लिश की गई थी वो गोपाला के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। इसे किसने स्टैब्लिश किया था इस डायनेस्टी को? This dynasty is established by Gopal या गोपाला जो था, इसने ये इसने इसको स्टैब्लिश किया था, ठीक है। बिहार के अंदर ये गोपाल मुंगेर या मुंदागरी एक जगह है जहां पे इन्होंने क्या किया था, ये डायनेस्टी का आरंभ किया था। और इस डायनेस्टी को जो स्टैब्लिश किया था वो किया था गोपाल ने, ठीक है, गोपाला। इसका जो फेमस राजा था जिसका नाम था धर्मपाल, Dharmapala. Dharmapala is the most important ruler, ठीक है। धर्मपाला वो था जिन्होंने बाद में पल्लवा सॉरी जो प्रतिहास थे उनको भी हराया था, ठीक है, धर्मपाल। और धर्मपाल के बारे में जो आपको याद रखना वो चीज ये है, इसने विक्रमशिला विक्रमशिला यूनिवर्सिटी बनाई थी, ठीक है। कौन सी यूनिवर्सिटी बनाई थी धर्मपाल ने? इसने बनाई थी विक्रमशिला यूनिवर्सिटी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विक्रमशिला। और इसने रिवाइव करवाया था किसको? रिवाइव ऑफ नालंदा यूनिवर्सिटी। इसने किसको रिवाइव करवाया था? रिवाइव द नालंदा यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो नालंदा यूनिवर्सिटी को क्या करवाया था इसने? ठीक है, रिवाइव कराया था। उसके बारे में धर्मपाल के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना कि धर्मपाल जो था उसने विक्रमशिला यूनिवर्सिटी और रिवाइव ऑफ नालंदा यूनिवर्सिटी जो थी उसको कराया था। और ये जो राजा था वो बेसिकली कौन सी डायनेस्टी का था? उसका नाम था पाल डायनेस्टी, ठीक है। कौन सी डायनेस्टी थी? पाल डायनेस्टी, ठीक है। तो वो तीन पॉइंट क्वेश्चन है पेपर के लिए, आपको इस चीज़ को याद रखना है। ये यहाँ से धर्मपाला से जो क्वेश्चन है वो पुट हो सकता है कि धर्मपाला या विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना किसने की थी? तो विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की जो स्थापना की थी वो की थी आपकी पाल्स ने। कौन से पाल ने? धर्मपाल ने, ठीक है। धर्मपाल या पाल डायनेस्टी ने की थी। और धर्मपाल जो राजा था जिसने इस डायनेस्टी की स्थापना की थी, ठीक है। उसके बाद जिसकी मैं बात कर रहा था, ये इतना याद रखना इनके बारे में, ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो तीसरी इंपॉर्टेंट थी, तीसरी इंपॉर्टेंट आपकी डायनेस्टी थी जिसके ऊपर क्वेश्चन पुट होता है, बेसिकली कहाँ के थे, ठीक है, rashterkut जो थे, ठीक है, ये बेसिकली कन्नड़ थे, कन्नड़ थे, ठीक है। संस्कृत भाषा का इनके ऊपर बहुत इंपैक्ट था, कन्नड़ थे। और इनकी जो इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी rashterkut की, that is Manyakheta, ठीक है। क्या कैपिटल का क्या नाम था? Capital is known as the, ठीक है, मान्यखेत। मान्यखेत जो थी वो आपकी कैपिटल थी, ठीक है। मान्यखेत कैपिटल थी, महलूर भी कहा जाता है कर्नाटका के अंदर। कहां पे? ठीक है, कर्नाटका के अंदर, ठीक है, कर्नाटका के अंदर कैपिटल थी मान्यखेत। वहां से डायनेस्टी की शुरुआत हुई और इन्होंने चालुक्यों को, चालुक्य डायनेस्टी को क्या कर दिया था? खत्म करके इसने इस डायनेस्टी के ऊपर रूल करना शुरू किया था कर्नाटका, महाराष्ट्र, ठीक है, और मध्य प्रदेश जो नीचे वाला था मतलब इस एरिया के ऊपर जो लोग थे, ये काम किया था इन लोगों ने, ठीक है। और इसकी जो आ, क्या कहते हैं इसको, इसकी स्टैब्लिशमेंट थी वो दंती दुर्गा ने की थी। दंती दुर्गा किसने स्टैब्लिश किया था इस डायनेस्टी को? This dynasty is established by Danti Durga, ठीक है। दंती दुर्गा ने क्या किया था? इस डायनेस्टी को स्टैब्लिश किया था दंती दुर्गा ने, ठीक है। और इसका जो एक राजा था जिसका नाम था अमोघ वर्षा, अमोघ वर्षा, तो जो अमोघ वर्षा था इसके बारे में याद रखना, इसने एक बुक लिखी है that is Kaviraj Marg. Kaviraj Marg मैंने एक जब गुप्ता डायनेस्टी कराई थी तो मैंने कविराज की उपाधि किसको थी? समुद्रगुप्त को थी ना। तो बेसिकली बुक नहीं लिखी थी उसने, कविता लिखता इसलिए कविराज कहा जाता था, ठीक है। तो वहां पे मिस्टेकन थी, हम लोगों ने क्या किया था, मैंने गलती से उसको वहां पे बोल दिया था कि बुक कविराज थी, उसने बुक लिखी है कविराज मार्ग, तो समुद्रगुप्त ने नहीं लिखी है बुक। बुक समुद्रगुप्त जो था उसको कविराज कहा जाता था, ठीक है। वीणा वगैरह उसने बजाता बताया गया है, ठीक है। तो अमोघ वर्षा है, इसने बुक, अमोघ वर्षा कौन था? एक rashterkut किंग था जिसने इस बुक की जो थी वो रचना की थी, जिसका नाम था कविराज मार्ग, ठीक है। कविराज मार्ग बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। इसे हम आ, क्या कहा जाता है, इस बुक को जो कहा जाता है that is known as the, ये इसको क्या कहा जाता है इस बुक को, ठीक है, कन्नड़ पोइट, पहली कन्नड़ पोइम्स थी, first first Kannada poem, first Kannada poem थी जिसका नाम था कविराज मार्ग। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो इसके ऊपर पूछी जाती है, ठीक है, कन्नड़ के ऊपर जो पहली है कविराज मार्ग, ठीक है, कविराज मार्ग। उसके बाद इन्हीं rashterkut के अंदर एक फेमस था राजा था, एक फेमस राजा था जिसका नाम था कृष्णा वन। क्या नाम था राजा का? फेमस किंग था, एक किंग था जिसका नाम था कृष्णा वन। इसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना, किंग कृष्णा वन और जो rashterkut थे, ठीक है।
ठीक है, इसको याद रखना rashterkuts या जो कन्नड़ थे, कन्नड़ में थे ना, किसका राजा था? कृष्णा वन। क्यों फेमस है? क्योंकि इसने कैलाशनाथ, कैलाशनाथ टेम्पल एट एलोरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको अंडरलाइन कर लो क्योंकि एचपी के अंदर कुछ ऐसा ही क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है। ठीक है, हिमाचल प्रदेश की बात करूं तो कुछ इस तरीके से क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है। या तो क्वेश्चन आएगा कि जो कैलाशनाथ टेम्पल है एलोरा का, वो किस डायनेस्टी ने बनाया था, तो वो आंसर आएगा आपके, मतलब कि मंदिर बनाने का जो था वो प्रचलन यहीं से शुरू हुआ था, इन्होंने बनाया था rashterkuts। ठीक है, तो एलोरा आपको पता है महाराष्ट्र के अंदर। ठीक है, तो वो बेसिकली सातवाहन से डायनेस्टी से शुरू हो जाती है, हमने बात की थी ना। उसके बाद फिर चौ-, चालुक्य जिसको डेवलप करते हैं, फिर राष्ट्रकूट डेवलप करते हैं। तो राष्ट्रकूट ने क्या बनाया? कैलाशनाथ टेम्पल एट एलोरा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको पेपर के लिए आप चाहे रट लो चाहे जो मर्जी। तो उसका या दूसरा क्वेश्चन आता है कि कृष्णा वन जो था उसने, कृष्णा वन कौन सी डायनेस्टी से रिलेटेड था, तो राष्ट्रकूट था। या कृष्णा वन ने कौन सा टेम्पल बनवाया था, तो कृष्णा वन ने, वन ने जो टेम्पल बनवाया था उस टेम्पल का नाम था that is temple of Ellora. कौन सा temple? Kailashnath temple of Ellora, जिसमें दुर्गा की माता की फोटो है। उसके बाद बेसिकली शिव को मानने वाले थे ये लोग, तो उसकी पूरा का पूरा बनाया हुआ है। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली कैलाशनाथ टेम्पल है एलोरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर के लिए, आप लोगों के लिए। आपको ये चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कहाँ पे पेपर के लिए, जिसका नाम है कैलाशनाथ टेम्पल एट एलोरा। मैं बार बार बोल रहा हूँ इस चीज़ को, इसका मतलब ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लेके बता रहा हूँ। इसको याद रखना है कि कैलाश बहुत घुमा के भी क्वेश्चन आ सकता है, किसी भी तरीके से आ सकता है कि राष्ट्रकूट ने कौन सा टेम्पल बनाया था एलोरा के अंदर, या कृष्णा वन ने कौन सा टेम्पल बनाया था, या कैलाशनाथ टेम्पल जो था वो किस राजा ने बनवाया था, किस राजशाही ने बनवाया था। तो क्वेश्चन चेंज होता है, लेकिन क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है। ठीक है, राजा पूछा जाएगा तो कृष्णा वन, राजशाही पूछी जाएगी तो rashterkuts। ठीक है, इसके बारे में याद रखना, क्योंकि बेसिकली जो साउथ के तरह थे ना वो आर्किटेक्चर के लिए ही फेमस है, आर्किटेक्चर पूछा जाता है इनका सबसे ज्यादा, बाकी नहीं पूछा जाता। उसके बाद इनके राष्ट्रकूट के उसमें जो राष्ट्रकूटास थे, तो राष्ट्रकूटास के, अ, दरबार में दो फेमस कवि थे, two famous poet, two famous poet हुआ करते थे। One is Pampa, one is Pampa, Pampa and Ponna, Pampa and Ponna. ठीक है, इनके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पंपा एंड पोना।
ठीक है, पंपा ने बुक लिखी है जिसका नाम है विक्रम विक्रम सेन विजय। विक्रम विक्रम सेन V I Vijay. Vikram Sen Vijay. ठीक है, विक्रम सेन विजय। तो इंपॉर्टेंट बुक याद रखना, विक्रम सेन विजय, वो किसके rashterkut पंपा। सिंपल क्वेश्चन आता है कि पंपा कौन थे, तो वो पोइट हुआ करते थे, ऐसे क्वेश्चन आता है। इतना डीप बुक का नाम तो मेरे को लगता नहीं कोई पूछा गया है, लेकिन हाँ इस तरीके से पूछा जाता है कि पंपा कौन थे, तो वो क्या थे, rashterkut के दरबार में एक कवि हुआ करते थे। दूसरे थे पोना, ठीक है, जिन्होंने लिखी है शांति पुराण, जिसने लिखी है शांति पुराण। शांति पुराण जो है वो किसने लिखी है, पोना ने। तो बहुत इंपॉर्टेंट बुक है जिसके बारे में लिखा गया है, ठीक है। और इनके कार्यकाल में एक मैथमेटिशियन भी था, मैथमेटिशियन था जिसका नाम था वीर आचार्य। वीर आचार्य, वीर आचार्य जो था वो एक मैथमेटिशियन हुआ करता था इनके दरबार में, और उन्होंने एक बुक लिखी है गणित सरम। गणित सरम, गणित सरम एक बुक है जो किसने लिखी है, the book is written by Vikramacharya. वो कौन थे, एक मैथमेटिशियन हुआ करते थे इनके दरबार के अंदर, ठीक है। तो ये था आपका इसका फेमस जो क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है, ठीक है। तो ये पेपर rashterkuts के ऊपर जो था वो क्वेश्चन यहीं से पेपर के अंदर आता है, ठीक है। अब लास्ट बात करते हैं, साउथ के अंदर चलते हैं, ठीक है। तो दो पॉइंट लिख दिया आपने, famous poet Pampa, Pampa and Ponna, mathematician Vikramacharya, ठीक है। तो ये बहुत सारी चीजें जो इसके अंदर हुई हैं, ठीक है, क्योंकि इनके बारे में ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं इसलिए थोड़ा सा ये रहा है लेंथी। उसके बाद जो लास्ट टॉपिक था that is Chola. Chola, इन्हें इंपीरियल चोला भी कहा जाता है। इंपीरियल, इन्हें क्या कहा जाता है, इंपीरियल चोला भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, इंपीरियल चोला कहा जाता है, ठीक है। ये बेसिकली जो पहले हम लोगों ने चोला पढ़े थे उनसे डिफरेंट है ये, ठीक है। हम कई लोगों का इसके अलग अलग वो है कि प्रोड्यूसरी होते हैं और क्या कहते हैं उसको, जो जमींदार हुआ करते थे पलवास के, कई लोग कहते हैं कि उन्हीं की प्रजातियां ऐसी, ये उन्हीं के वंशज थे जो बाद में फिर क्या होते हैं अपने आप को स्टैब्लिश करते हैं, ठीक है, जो cholas थे, ठीक है। तो जो cholas थे बेसिकली साउथ के अंदर रूल कर रहे थे, ठीक है। कहाँ पे रूल कर रहे थे, साउथ के अंदर। उनकी कैपिटल हुआ करती थी, कैपिटल हुआ करती that is Tanjore. इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो कहाँ हुआ करती थी आपकी? तंजोर। तंजोर में जो था वो capital by established by Vijayalaya, ठीक है, विजयालय ने, विजयालय ने इसकी इस्टेब्लिशमेंट किया था, विजयालय ने, इस्टेब्लिश बाय विजयालय, ठीक है। तो इसका इस्टेब्लिश बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चोला की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो किसने की थी? तो चोला की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो आपकी विजयालय ने की थी, ठीक है। इस्टेब्लिशमेंट जो थी विजयालय ने की थी, ठीक है। और इसको जो डेवलप करने का जो काम था, ठीक है, ठीक है, जो मेन डेवलप किया था इसको वो राज राजा चोला ने किया था। राज राजा किसने किया था? राजा राजा चोला, राजा राजा चोला ने इसको डेवलप किया था। इसने श्रीलंका सिलोन वाला जो एरिया था उसको डेवलप किया था, ठीक है। और इस राज राज चोला ने ही बृहदेश्वर टेम्पल एट तंजोर, ठीक है, बृहदेश्वर टेम्पल कौन सा? बृहदेश्वर, बृहदेश्वर टेम्पल जो बनाया था वो किसने? तंजोर का जो शिव का टेम्पल है वो किसने बनाया था? राज राजा टेम्पल, ऐसे राजा राजेश्वर टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? राजा राजेश्वर टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और उसका नाम क्या है? बृहदेश्वर टेम्पल एट कौन सा? एट आपका तंजोर जो था वो किसने बनाया था? राजा राजा वन ने बनाया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको याद रखना। और इसका जो आ, जो उसकी आर्ट था, किस उसका जो आर्ट के अंदर किस उसके अंदर जो स्टाइल था, बेसिकली स्टाइल जो था इसका, स्टाइल जो था वो था आपका Dravidian, Dravidian style of architecture था। मैंने बताया था कि जो द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है that is established by किसका? That is started by Pallavas, लेकिन in the times of Chola वो अपने जेनिथ के ऊपर पहुंच गया था। जेनिथ समझते हो, अपने मतलब पीक के ऊपर पहुंच गया था, अपनी हाई मतलब सबसे ज्यादा जो डेवलप हुआ था, जो द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर हुआ करता था वो कब हुआ था आपके इस चोला इंपीरियल चोला के टाइम हुआ करता था, जिसमें क्या होता था, जो आपके भवन बनते थे वो पूरे के पूरे कैसे, उसमें आपके मंडप हुआ करता था। पहले मतलब एक मंदिर हुआ करता था बहुत बड़ा, सात, पाँच से सात मंजिल का एक भवन हुआ करता था, ठीक है, पाँच सात भवन मंजिल का, उसके आगे एक मंडप हुआ करता था, उसके आगे क्या होता था? मंडप हुआ करता था और उसके आगे बहुत बड़ा गेट बनता जिसे हम गोपुरम कहते हैं। ठीक है तो ये मंदिर इस तरीके से बनता था। ठीक है मतलब आपके पास पाँच से सात मंजिला एक विमान, जिसे विमान कहा जाता था। ठीक है, विमान हुआ करता था आगे उसके आगे एक बहुत मंडप होता था जहाँ पे आपके राजा वगैरह बैठा करते थे या पूरे की पूरी जो देवदासियाँ वगैरह हुआ करती थी, वो सब काम होता था। और जो इसके गेट होता था उसे गोपुरम कहा जाता था। जो फ़र्स्ट जो गेट होता था उसे क्या कहा जाता था? गोपुरम कहा जाता था। तो ये जो था that is known as the architecture style Dravidian architecture style जो था वो उस टाइम जो अपने जैनिथ के ऊपर पहुँचा था। ठीक है तो इसको याद रखना। तीसरा इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट राजा है, ठीक है, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट जो राजा है, जो सबसे इंपॉर्टेंट जो रूलर है इसके अंदर हुआ है that is Rajendra one. ठीक है, कौन सा था आपका? Rajendra one. Rajendra one. This is the most important ruler ये पहला राजा था जिसने नॉर्थ की तरफ़ एक्सपेडिशन किया था। किसकी तरफ़? टुवर्ड नॉर्थ जो था एक्सपीडिशन किया था, नॉर्थ की तरफ़ इसने बढ़ा था और गंगा तक का एरिया इसने जीत लिया था। एरिया जीत लिया था। That's why Rajendra को जो क्या कहा जाता था, इस राजेंद्र को कहा जाता था गंगई कोंडा। गंगई कोंडा कहा जाता था। तो गंगई कोंडा का मतलब कोंडा का मतलब गंगा वाले एरिया को जो जीता था, ठीक है, उसे कहा जाता था। ठीक है तो गंगई कोंडा याद रखना, किसको कहा जाता है? राजेंद्र वन। पहला राजा जिसने नॉर्थ की तरफ़ एक्सपेडिशन किया था, ठीक है, उसने साउथ भी जीता श्रीलंका भी जीत लिया था, इसने नॉर्थ की तरफ़ गंगा तक का एरिया था, उसके बाद सॉरी जो ईस्ट की तरफ़ का जो एरिया था, उसको भी उन्होंने एक्सपीडिशन करने की कोशिश की थी और उनके जो ट्रेड रिलेशन थे, बहुत एक स्पेशल ट्रेड रूट बनाया हुआ था, क्योंकि इनकी नेवल जो थी स्ट्रॉन्गेस्ट नेवल थी इसकी। सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट नेवल किसकी थी? ये भी क्वेश्चन पुट के अंदर आता तो जो साउथ के अंदर जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मतलब डायनेस्टी मतलब नेवी वाला जो डायनेस्टी थी, वो थी आपकी चोला डायनेस्टी ठीक है? तो ये चोला एम्पायर के बारे में, ठीक है, इन्होंने बहुत एक्सपीडिशन किया था ईस्ट एशिया तक इनका इम्पैक्ट हुआ करता था, ठीक है, बहुत बड़े एरिया को इन लोगों ने कवर किया, उधर इनके ट्रेड वगैरह सब कुछ हुआ करता था तो इसलिए इंपॉर्टेंट थी चोला डायनेस्टी के बारे में। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ें पता लगी कि चोला के ऊपर भी। अब क्या हुआ? इसके बाद यहाँ तक आपके चोला वगैरह सारे खत्म होते हैं। चोला हो गया आपके, सात rashterkut हो गए, साउथ के अंदर जितने भी राजा थे वो हुए। अब क्योंकि ट्राई पार्टी चली हुई थी, ट्राई पार्टी स्ट्रगल चली हुई थी, ठीक है, जिसमें rashterkut आते हैं, rashterkut खत्म होने के बाद क्या होता है, जो नॉर्थ इंडिया वो छोटे छोटे राजाओं में डेवलप हो जाता था, छोटे छोटे ट्राई पार्टी के बाद जो अप्रोक्सीमेटली 200 ईयर की ट्राई पार्टी स्ट्रगल है 200 साल लगातार क्या हुआ? 200 साल इस एरिया, इस कन्नौज को प्राप्त करने के लिए 200 ईयर की एक लंबी बैटल है। कभी ये इधर से हमला, पाल हमला मतलब प्रतिहार हमला कर देते थे, पाल हमला इधर rashterkut, ये आपस में लड़ रहे थे। 200 साल की लंबी बैटल के बाद क्या हुआ? तो इनके बीच में जो रिलेशन थे वो इतने सौहार्दपूर्ण नहीं रहे, है ना? और जो थे छोटे छोटे राजपूत जो किंगडम थे वो डेवलप होना शुरू हो गए, ठीक है। छोटे छोटे जो थे वो राजशाहियाँ डेवलप होनी शुरू हो गई। लाइक चंदेल जो थे, चंदेल कौन कौन थे? चंदेल, इनको मैं साफ कर रहा हूँ। चंदेल जो थे, ठीक है, सपोज करो कि यहाँ पे चंदेल, चंदेल जो थे वो बुथेल, बुंदेलखंड वाले एरिया पे आ गए, ठीक है। उसके बाद चौहान, यहाँ दिल्ली वाले एरिया पे चौहान आ गए आपके, दिल्ली वाले एरिया पे कौन आ गए? चौहान आ गए आपके, ठीक है। इस मालवा वाले एरिया पे परमार आ गए, मालवा वाले एरिया पे कौन आ गए? ये आपका मालवा, ये दिल्ली है, ठीक है। ये कन्नौज तो अलग से रहा, ठीक है। यहाँ पे गढ़वाल वाले आ गए, परमार आ गए, यहाँ पे चंदेल आ गए, कौन सा एरिया? बुंदेलखंड, बुंदेलखंड वाले एरिया पे ये आ गए। उसके बाद राठौड़ आ गए यहाँ पे, कन्नौज वाले पे कौन से आ गए? राठौड़, ठीक है। उसके बाद तोमर आ गए, ठीक है। तोमर आपका कहाँ पे आए? राजस्थान वाले एरिया पे, यहाँ पे थे तोमर आ गए, ठीक है, तोमर हुए। तो ऑटोमेटिकली क्या, अब ये जो इंडिया था वो छोटे छोटे राज्य, ट्री पार्टी स्ट्रगल के बाद इंडिया जो था वो छोटे छोटे उसमें टूट गया, ठीक है। जब ये छोटे छोटे राज्यों में टूट गया, उधर से फॉरेन इन्वेंशन भी होना शुरू होगी। क्या होनी शुरू होगी? फॉरेन इन्वेंशन भी, मुस्लिम्स लोग जो थे, इन्वेडर जो थे वो आने शुरू हुए यहाँ पे, ठीक है। तो यहीं पे जो था, ये इंडिया का जो नक्शा था वो अप्रोक्सीमेट नीचे तो चल रहे थे चोला वगैरह, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहे थे? परमार, तोमर, चंदेल जो थे वो छोटी छोटी राजशाहियाँ डेवलप होनी शुरू हुई। और सबसे पहले इंडिया में जो था इराक से 712 एडी में, 712 एडी में कौन आया? 712 एडी में आपके मोहम्मद बिन कासिम आया। मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद बिन कासिम जो है वो 712 एडी में इंडिया के अंदर इन्वेड करता है। और वो क्या देखता है कि इंडिया छोटे छोटे उसमें है, और वो बेसिकली ये लोग कर रहे थे वो लूटने के लिए। इन्होंने क्या कहा, इन्वेड जो पहली इन्वेंशन हुई थी वो लूटने के लिए वो आते थे, लूटते थे, ये एंटर किए। उसके बाद इन्होंने मोहम्मद बिन कासिम जो था उसने लूटा इंडिया को। उसके बाद मोहम्मद गजनवी आया, फिर मोहम्मद गोरी आया, ठीक है। तो सारा वो मेडिवल हिस्ट्री है, उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो ये लोग थे, इनके ऊपर हम स्टोरीज पढ़ेंगे मेडिवल हिस्ट्री के अंदर किस किस तरीके से इनका राजपाट हुआ, क्या क्या हुआ, कौन कौन सी बैटल्स हुई जो पेपर में आती हैं। अभी याद रखना कि यहाँ पे आके एक दोनों एक चीज़ बता रहा हूँ, ये बुंदेलखंड वाला जो चंदेल थे इन्होंने खजुराहो टेम्पल बनाए हुए हैं।
खजुराहो टेंपल, याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है आपके पेपर के अंदर। खजुराहो टेंपल, ठीक है, खजुराहो टेंपल किन्होंने बनाए थे? तो जो खजुराहो टेंपल थे आपके चंदेलों ने बनाए थे। चंदेल किंग्स ने जो थे वो आपके कौन से टेंपल बनाए थे? चंदेल किंग जो थे उन्होंने आपके खजुराहो के जो टेंपल थे वो किन्होंने बनाए थे? चंदेल्स ने बनाए थे, ठीक है। तो इनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ तक आपकी जो हिस्ट्री है वो खत्म होती है। राजपूत रूलर जो होते हैं वो स्टार्ट हो जाते हैं और राजपूत जो हिस्ट्री है वो बहुत लंबी है। राजपूत हिस्ट्री जो है वो 1947 तक रहती है, राजे महाराजे तब तक इंडिया के अंदर रूल करते हैं, ठीक है। तो वो सारी की सारी जो हिस्ट्री है वो यही रही है, ठीक है। आ, कई बार इंडिपेंडेंट होते हैं, ये इंडिपेंडेंट तरीके से लड़ते हैं। फिर कई बार ये आ, जैसे अकबर के अंदर काम, दिल्ली सल्तनत के अंदर एक हज़ार जो था 1206 के बाद ये दिल्ली सल्तनत के अंदर काम करना शुरू कर देते हैं, हम पढ़ेंगे उसके बाद। बाद में मुगल के अंदर शुरू करना शुरू कर देते हैं, बाद में फिर वो ब्रिटिशर जो आते हैं उनके साथ मिलकर काम करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरीके से जो इंडियन हिस्ट्री है वो डेवलप होती है आगे, ठीक है। तो आज तक जो एशियन हिस्ट्री है वो इसी के साथ खत्म होती है। और कल हमारा क्विज रहेगा पूरे का पूरा, कल हम बैठ के सिर्फ डिस्कस करेंगे क्वेश्चन, एक घंटे का जो लेक्चर रहेगा उसके अंदर सिर्फ क्विज करेंगे और क्विज के बाद फिर जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर रहेगा, ठीक है, मंडे से मतलब हम कवर स्टार्ट करेंगे विद the medieval history, ठीक है। तो कल हमारा क्विज रहेगा, कल सिर्फ क्वेश्चन और आंसर रहेंगे, कल हम लोग सिर्फ बैठेंगे और क्वेश्चन आंसर करेंगे सामने सामने, ठीक है क्लास। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.